Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty फिफ्टी और bank nifty में क्या कुछ लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। बेसिकली कहना चाहूँगा दोस्तों, कल सैटरडे है और कल मार्केट ओपन रहने वाली है। फर्स्ट सेशन क्या होगा, नाइन से लेके दस बजे तक का फर्स्ट सेशन होगा, मतलब एक घंटे ये, एंड उसके बाद साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह आपको सेकंड सेशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब क्या-क्या कंडीशन यहाँ पे रहने वाली है, आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो वो भी जानने की कोशिश करेंगे। बेसिकली दोस्तों क्या है, अगर आप आज कोई भी स्टॉक्स बाई करके लेके गए हैं बीटीएसटी के लिए, या कोई भी मतलब पहले से आपने यहाँ पे बाई किया हुआ है कोई भी स्टॉक्स है, फॉर एग्जांपल कोई भी एक्स वाई जेड यहाँ पे आपने stock लिया हुआ है हंड्रेड रुपीज़ पे, ठीक है। अगर उस स्टॉक्स को कल वो सीधा खुल जाता है एक सौ तीस रुपये पे और आपको यहाँ पे प्रॉफिट बहुत अच्छा खासा हो रहा होता है, थर्टी परसेंट के यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा होता है, तो आप उसको कल चाह के भी दोस्तों सेल नहीं कर सकते। ये सिस्टम रहने वाला है कल, मतलब आप बीटीएसटी वगैरह जो भी कुछ लेके गए हो पहले से, तो उसको कल जो है यहाँ पे सेल नहीं कर सकते। एंड दोस्तों इसके अलावा और क्या चीज़ आपको देखने को मिलेगी, एमटीएफ जो होता है मार्जिन ट्रेडिंग फंड, अगर आप उसको यूटिलाइज करते हैं डिलीवरी में स्टॉक्स लेने के लिए तो वो भी आप नहीं ले पाएंगे। इस एमटीएफ से सिर्फ और सिर्फ आप intraday कर सकते हैं स्टॉक्स या ऑप्शंस में। तो ये दो डिफरेंस आपको अलग से देखने को मिलेंगे। अगर आपके पास खुद का अपना खुद का फंड है तो आप डिलीवरी में मटेरियल बाई करके ले जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम ना। दोस्तों अब हम देख लेते हैं एक बार nifty फिफ्टी के बारे में। nifty फिफ्टी जैसा कि आपने देखा होगा पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अब यहाँ पे जो है आगे हमें कंटिन्यू तेज़ी देखने को मिल सकती है और 500 का इसने आज जो है टच कर लिया है। अब दोस्तों क्या होगा, कल के दिन कुछ ज़्यादा खास मोमेंटम हमें देखने को मिलेगी नहीं, बिल्कुल रेंज बाउंड कल रहने की पूरी पूरी उम्मीद है। और दोस्तों कहना चाहूँगा intraday में आप जो है अपनी पोजीशन बिल्कुल भी नहीं बनाना ऑप्शन में खासकर, क्योंकि क्या होगा कल जो डेटा यहाँ पे आपको हाइड होते हुए दिखेगा, कुछ डेटा मतलब पिछली बार जो मैंने देखा था जब भी ये डिजास्टर्स रिकवरी के लिए करी गई थी तो उसमें क्या हुआ था, जैसे ये कैंडल्स बन रही हैं तो उसके बाद यहाँ पे कैंडल्स कुछ गायब हो जाएंगी अपने आप, फिर यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगी, तो यानी पिछला डेटा आपका यहाँ पे गायब होते हुए दिख सकता है। तो इसमें आपको कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन पैदा हो सकती है, तो इसको थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। कल के दिन आपने सिर्फ और सिर्फ मार्केट में देखना है और अगर किसी स्टॉक्स को बाई करना है तो वो कर सकते हैं, ऑप्शंस को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं nifty बैंक के बारे में। nifty बैंक में आप देख सकते हैं दोस्तों इस जगह पे आपको ओपनिंग मिली थी एंड उसके बाद यहाँ पे गिरावट हुई है, फिर रिकवरी की एंड उसके बाद जब यहाँ पे निकलना स्टार्ट हुई थी हमने एक ट्रेड लिया था दोस्तों, एक छोटा सा प्रॉफिट बना। हालांकि आज पूरे दिन रेंज बाउंड रही है, उसके बाद तो कोई हमने ट्रेड लिया ही नहीं। जैसे ही लेने की कोशिश करते हैं यहाँ पे ब्रेकआउट दिखता वापस नीचे आ जाती, नीचे से फिर ऊपर चली जाती। मतलब यहाँ पे हमें लग रहा था कि ब्रेकडाउन होगा तो हम लेंगे, यहाँ पे भी नहीं ले पाए, फिर ऊपर चली गई। मतलब ऐसे ही ये पूरे दिन घूमती रही, कोई भी हमें एक अच्छा ट्रेड यहाँ पे नहीं मिला। मॉर्निंग में एक ट्रेड मिला था बस, उसके अलावा कोई भी ट्रेड यहाँ पे हमें नहीं मिला।
तो कल देख लेते हैं दोस्तों, कल सैटरडे है एंड कल हो सकता है इसी तरीके से मार्केट आपको इसी जोन में आपको घूमते हुए दिखाई पड़ सकती है। तो इस पर आप जो नज़र बना के रख सकते हैं। एक या दो घंटे के लिए दोस्तों मार्केट ओपन होगी, उसमें क्या ही ट्रेड ले लोगे आप, तो इसको अवॉइड करो, अपने कैपिटल को बचाने की कोशिश करो ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं उन स्टॉक्स के बारे में जो हमने अभी रिसेंटली स्टडी कराया था। सबसे पहला stock है IRFC। आप देख सकते हैं मैंने इस लेवल के आसपास स्टडी कराया था। बड़ी मुश्किल से दोस्तों तीन दिन ही हुए होंगे इस लेवल पे था जब, ठीक है। उसके बाद तीन दिन बाद दोस्तों आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे हमें बना के दी हुई है। करीब करीब दोस्तों आठ परसेंट का मोमेंटम यहाँ पे जो है बना के दिया हुआ है। आई होप आपने इसको गेनफुली एंजॉय किया होगा एंड इसके पीछे का लॉजिक आपने समझा होगा। मेन चीज़ दोस्तों लर्निंग है। अगर आपने लर्निंग ले ली तो भी मैं ये समझूंगा कि आपने कहीं ना कहीं प्रॉफिट किया है या करोगे, क्योंकि जब आप सीखोगे तो ही तो प्रॉफिट करोगे, अगर आप सीखोगे नहीं तो प्रॉफिट नहीं हो सकता। नेक्स्ट ओके दोस्तों मझगांव डॉक, आप देख सकते हैं ये मैंने intraday के लिए यूज़ किया था, हालांकि मैंने आपको किसी को भी शेयर नहीं किया Telegram चैनल पे, ये हमने प्रीमियम मेंबर्स के साथ जो है डिस्कस किया था। उसके बाद आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे दिखाई है। ये जो लेवल्स थे twenty five hundred seven seven, इस पे हमारी बाइंग हो गई थी और क्या ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे बना के दी हुई दोस्तों। हमारा जो टारगेट था तीन परसेंट के आसपास हमने बुक कर लिया था प्रॉफिट। उसके बाद इसमें थोड़ी गिरावट हुई है, फिर देखो क्या ज़बरदस्त यहाँ पे अपसाइड मोमेंटम दिखाई पड़ी है। लेकिन हमें इससे कोई मतलब नहीं है दोस्तों, कोई लालच नहीं है, चाहे आठ परसेंट की बजाय दस परसेंट बना दे दिन में, हमें कोई मतलब नहीं है। हमें अगर ढाई से तीन परसेंट मिल जाता है इनफ है, intraday के लिए बहुत अच्छा है ना। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कुछ और बेहतरीन स्टॉक्स intraday प्लस स्विंग दोनों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहला stock है आपका ओरिएंट इलेक्ट्रिक। आप दोस्तों एक चीज़ देख सकते हैं यहाँ पे, एक मैंने इस तरीके से ना ट्रेंड लाइन रोकी हुई है, काफ़ी दिन से इसको ना बार बार ब्रेक करने की कोशिश कर रही थी, पर वापस से क्या होता है रिजेक्शन हमें देखने को मिलता है। अब फाइनली ये निकाल चुका है एक मारूबोजू कैंडल के साथ में, ठीक है। अब हमें देखना क्या है बाय द वे कि जब ये जो रेंज है ना दोस्तों, जहाँ पे इसने बहुत टाइम बिताया है, जब ये रेंज यहाँ पे ब्रेक होगी जो करीब करीब 232 मान सकते हैं आप, उसके बाद एक अच्छी मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिल सकती है। तो ये मोमेंटम हो सकता है आपको intraday में भी आ जाए और हो सकता है आपको स्विंगली भी कैरी करना पड़ जाए। तो इस पे आप जो है एनालिसिस करें, अपने एंड पे एक बार स्टडी जरूर करें इसको। नेक्स्ट ओके दोस्तों Bilal B E M L land assets, ठीक है, ये अभी 255 पे जो है ट्रेड करा रहा है दोस्तों। और अभी आप देख सकते हैं इसने जो हाई लगाया था करीब 380 के आसपास का हाई लगाया था, इसके बाद जो ये गिरता ही जा रहा था और एक डाउन ट्रेंड में ही चल रहा था। आज के दिन दोस्तों इसने एक बहुत ही अच्छी माराबुजू कैंडल के साथ में यहाँ पे क्लोजिंग दी है और इस ट्रेंड लाइन के आसपास इसने जो क्लोजिंग दी है, अब हो सकता है कल को ये थोड़ा बहुत यहाँ पे सस्टेन करके आगे चल के मोमेंटम कंटिन्यू रखे, तो हमें एक ट्रेड यहाँ पे मिल सकता है दोस्तों। एंड उसके बाद ये ऊपर की तरफ भी निकल सकता है, तो इस पे आप जो नज़र बना के रख सकते हैं।
नेक्स्ट ओके दोस्तों जेके पेपर आप देख सकते हैं 450 के आसपास से इसने जो रिजेक्शन जो लगाई है करीब करीब 300 के आसपास की लगाई है। एंड उसके बाद इसने क्या किया है, अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश की है, फिर से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई एंड फिर से ये निकलना स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन हमारी यहाँ पे ड्रॉ हो सकती है और ड्रॉ करने के बाद दोस्तों अगर ये मान के चलो एक दो दिन और टाइम स्पेंड कर लेता है तो एक अच्छी रिकवरी हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसको आप जो है गेनफुली एंजॉय कर सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में इसको ऐड कर सकते हैं। बट कहना चाहूँगा आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके ही कोई बाय सेलिंग करिएगा। नेक्स्ट ओके दोस्तों श्याम मेटालिक्स, आप देख सकते हैं इसमें भी जो हाई लगाया था करीब करीब 750 के आसपास का हाई है। एग्जैक्ट मैं नहीं बता रहा हूँ, उसके आसपास का बता रहा हूँ, हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कहीं भी मिल जाए आपको, ठीक है, ओके। उसके बाद इसने जो गिरावट दिखाई है दोस्तों करीब करीब 500 के आसपास। अभी ये जो ट्रेड करा रहा है 640 के आसपास ट्रेड करा रहा है। हमारी एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से ड्रॉ होती है और ट्रेंड लाइन आप इस तरीके से यहाँ पे भी ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। मैं दोबारा से आपको दिखा देता हूँ, एक ट्रेंड लाइन ये है और एक ट्रेंड लाइन आप जो है इस तरीके से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और इस ट्रेंड लाइन को आप यहाँ तक इसको टच कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं एक बहुत ही अच्छी बुलिश यहाँ पे मोमेंटम इसने दिखाई है, उसके बाद ये गिरा है, फिर यहाँ पे गया है, मतलब एक छोटी रेंज में अपने आप को ये लेके आ चुका है। तो हो सकता है ये इस ट्रेंड लाइन के आसपास फिर से रेजिस्टेंस ले, फिर नीचे जाए और फिर वो ऊपर अगर ये जाएगा तो यहाँ पे ब्रेक करेगा, एक ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे देखने को हमें मिल सकती है। तो इस पे भी आप जो है नज़र बना के रख सकते हैं। नेक्स्ट ओके दोस्तों डीसीएम श्रीराम, आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें गिरावट होने के बाद ये अभी एक, एक ही चैनल में, पैरेलल चैनल में ये जो ट्रेड करा रहा है, एक अप ट्रेंड चैनल है ये, और इसका जब जैसे ही यहाँ पे रेजिस्टेंस आता है तो फिर वापस ही आने की यहाँ पे कोशिश करता है। हालांकि अभी यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि रेजिस्टेंस आया नहीं है और हो सकता है ये मोमेंटम थोड़ा सा यहाँ पे कंटिन्यू दिखाए और ये भी हो सकता है कि यहाँ पे टाइम स्पेंड करे और फिर ब्रेक कर दे और अपने हाइज को इस तरीके से यहाँ पे टच करने आ सकता है। तो इस पे भी आप जो नज़र बना के रख सकते हैं, इसको अपने एंड पे एक बार स्टडी जरूर करें आप। नेक्स्ट हो गए दोस्तों द्वारकेश शुगर, ये stock कभी 150 पे ट्रेड किया करता था, आज आप देख रहे हैं तो 50% के डिस्काउंट पे ये आपको मिल रहा है। और कहना चाहूँगा दोस्तों ये जो जोन है जो मैंने पहले से यहाँ पे ड्रॉ की हुई है, ये एक बहुत बड़ी डिमांड जोन है। जैसे यहाँ पे आता है एक ज़बरदस्त बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिलता है, तो इसका थोड़ा सा लुत्फ हम भी उठा सकते हैं। ऐसी बात नहीं है कि बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन ही यहाँ पे बाइंग करेंगे, हम भी कर सकते हैं, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके ही करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये जो माराबुजू कैंडल यहाँ पे बनी है, हो सकता है कल के दिन इस तरीके से एक इनसाइड कैंडल बने और उसके बाद ये ब्रेक करके यहाँ तक जाए। अगर ये यहाँ पे सस्टेन करेगा तो ही आगे निकलने की कोशिश कर सकता है, तो इसको आप जो स्टडी कर सकते हैं। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा अगर ये स्टॉक्स आपने लॉन्ग टर्म के लिए रखना है तो आपका जो टारगेट है दोस्तों एटलीस्ट यहाँ से सीधा सीधा 110 के यहाँ पे टारगेट मुझे दिखाई पड़ रहे हैं, but this is the only for long term. Okay, उसके बाद अगर ये इसको भी निकालता है तो फिर अपने ऑल टाइम हाई को ये टच करने जा सकता है। Last but not the least Trident limited. दोस्तों one of the favourite stock है मेरा, मैंने कभी इस जगह के आसपास ट्रेड किया था इसको, बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम यहाँ पे कैप्चर किया था, ठीक है। अभी इसमें क्या हुआ है, यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिली है, एक ट्रायंगल चार्ट पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है। आज आप देख सकते हैं इस ट्रायंगल चार्ट पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट ऑलमोस्ट होने के कगार पे है एंड हो सकता है ये आगे कुछ दिनों में ये मोमेंटम आपको कंटिन्यू दिखाई पड़े, तो इसके लिए डोंट सरप्राइज फॉर दैट। आप इसको जो है अपने एंड पे स्टडी कर सकते हैं एंड अपनी वॉच लिस्ट में इसको ऐड कर सकते हैं। एंड दोस्तों कहना चाहूँगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें। Thank you so much, thanks for watching.